आज की वीडियो में हम टेस्टिंग करेंगे सोनी f1.8 50 mm वाले लेंस की काफी लाइट वेट लेंस है वजन की बात करें तो लगबख 200 ग्रैम के आसपास है और जो में कैमरा यूज कर रहा हूँ वो है सोनी a7 क्लासिक फुल फ्रेम मेर लेस कैमरा और यह जो आपका लेंस है य आपको कम background blur मिलेगा क्योंकि 1.5 टाइम का crop factor उसमें आ जाता है लेकिन यह जो सोनी a7 कैमरा है यह फुल फ्रेम कैमरा है और इसमें आपका सोनी का e-mount यूज होता है mirrorless वाला और यह जो लेंस है यह भी आपका e-mount वाला लेंस है हाना कि यह लेंस आप सोनी के APS-C वाले कैमर उन इसमें यूज कर सकतój आप फुल फ्रेम का veio लेंस है तो आप सोनी के जितने में फुल फ्रेम कैमरा है उसमें भी यूज कर सकते हैं प्राइस की बात करें गरह हम इस लेंस की तो यह लगभग आपको 25,000 के आस-पास मिलता है नम्दया सेकन एट मेंधो ।ोड़ाव इस वेकिन mirrorless के lenses usually expensive ही होते हैं तो इससे portrait photos हम कैसे कर सकते हैं landscape photos हम कैसे ले सकते हैं उन सब की हम testing करेंगे तो मैंने इससे portrait photographic की है तो उसके sample photos को में screen पे डाल दूँगा तो आपको idea लंग चाहेगा कि 50mm lens से आप कैसी photographic कर सकते हैं तो आपको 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 आप झाल झाल आपको इससे लिए फोटो अच्छे लगए को काफी अच्छा लेंस है क्योंकि 1.8 तक है परफॉर्म करता है तो लो लाइट में भी बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है बैक्ग्राउंड ब्लॉर आपको जब तस मिल जाएगा फुल फ्रेम पे आप यूज करें तो आपको तो डेफिनिटली आप इस वाले लैंस को ले सकते हैं सोनी का एक और लैंस आता है 50 mm का 1.8 अपरचर का जिसमें की आपको इमेज इस्टेबलाजेशन भी मिल जाता है लेकिन वो वाला लैंस आपका फुल फ्रेम पे काम नहीं करता वो आपका एपी स्थी क्रॉप सेंसर कैमर के लिए ही बनाएं तो आपको ध्यान रखना है जब आप फुल फ्रेम के लिए ले रहे हैं उसके उपर सोनी 50 mm FE लिखाओ, FE वाला जो कीवर्ड है उसका आपको ध्यान रखना है तो मैं इसका सेंपल फोटो डाल दूंगा स्क्रीम पे ताकि आपको पता चल जाए कि आपको फुल फ्रेम बाला लेंस ही लेना है तो आपको इसके रिजल्स तो अच्छे लगे होंगे मुझे तो बहुर अच्छे लगे मेरा वन ओफ द फेवरेट लेंस है सुनी सिस्टम में काफी एफोर्डेबल है और जबरदस रिजल्स आपको निकाल के देता है वीडियो अच्छ